हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel real job connection में। आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपना और अपने घर वालों का ख्याल रख रहे होंगे। तो अभी जो वैकेंसियाँ निकली हुई हैं वो कंपनी का नाम है japani company में वैकेंसियाँ निकली हुई, अर्जेंट वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। और जो इसकी लोकेशन रहेगी होंडा चौक कुसखेड़ा अलवर राजस्थान में इसकी जो लोकेशन रहेगी। और इसके लिए जो जेंडर रहेगा मेल के लिए, ओनली मेल के लिए वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। और इसकी जो एज लिमिट है 18 से 28 साल इसकी एज होनी चाहिए। और क्वालिफिकेशन आईटीआई Diploma पास के लिए वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। और जो ट्रेड रहने वाली हैं, ट्रेड क्या रहेंगी, ITI all trades, fitter, turner, machinist, gender, MMB, automobile, electronic and electrical trades for automobile manufacturing plant, इसके लिए वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। और Diploma में आपने क्या किया होगा, मतलब मैकेनिकल Diploma, अगर आप Diploma किए हैं तो मैकेनिकल आपने किया होगा। तो इस वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी ए टू जेड जानकारी दूंगा और इसमें आपको अप्लाई कैसे करना है मैं सारी जानकारी इसमें आपको दूंगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। जो भी वैकेंसियाँ निकलती हैं ऑल ओवर इंडिया में सबसे पहले लाने की कोशिश करता हूं। और इसके लिए अप्लाई करने की लिंक भी मैं आपको दूंगा, आपको अप्लाई कैसे करनी है, बात कैसे करनी है, तो वीडियो को बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है। और जो इसकी सैलरी रहेगी, आईटीआई की सैलरी रहेगी वो कितनी रहेगी, आईटीआई के लिए जो सैलरी रहेगी वो इसमें सैलरी रहने वाली है दस हज़ार सात सौ रुपये आईटीआई के लिए। Diploma के लिए जो सैलरी रहेगी ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये, कितने घंटे की, आठ घंटे की। और ओवर टाइम आपको सौ रुपये पर घंटे आपको इसमें ओवर टाइम दिया जाएगा। और जो आपको फैसिलिटी वगैरह दी जाएंगी वो बस फैसिलिटी, कैंटीन और टी, स्नैक्स, ड्रेस, ये वग-, ये जो है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जा रहे हैं। उसके लिए आपको क्या है बारह दशमलव मतलब बारह रुपये पच्चीस पैसे आपको पर डाइट के हिसाब से पर डे आपको लगेगा। और अप्लाई करने के लिए आपको मैं लिंक अभी दे रहा हूँ। japani प्लांट अर्जेंट हायरिंग चल रही है, कितनी कैंडिडेट्स के लिए, फिफ्टी कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसियाँ चल रही हैं। अगर आप फ्रेशर हैं या एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स हैं तो इसके लिए आप अप्लाई जरूर कीजिएगा। क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता दी। जो इसके इंटरव्यू चलने वाले हैं सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस तारीख को इसका इंटरव्यू चलेगा। और जो क्या है टाइम रहेगा आठ ए एम पे, आठ ए एम से ग्यारह ए एम तक आपको पहुंच जाना है। इंटरव्यू लोकेशन आपको इस लोकेशन में आपको पहुंचना है, होंडा चौक कुसखेड़ा अलवर राजस्थान में इसमें इस जगह आपको पहुंचना रहेगा। केवल वही कैंडिडेट्स आए जिनका आधार कार्ड मतलब भिवानी से 150 किलोमीटर दूर मतलब बाहर का हो, लो, local candidates not allowed. Local candidates के लिए मतलब अभी इसमें कोई ऐसी वैकेंसियाँ नहीं है लोकल के लिए। अगर आप लोकल से हमारी वीडियो देख रहे हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा सर लोकल के लिए वैकेंसियाँ लाइए, तो मैं लोकल के लिए आपको अलग से वीडियो बना दूंगा। और किसी भी job मतलब किसी भी लोकेशन से job चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो इसके लिए वर्किंग मतलब रहेगा वो आपको कितने दिन काम करना रहेगा, इसमें जो मैंने आपको बताई थी। वर्किंग लोकेशन होंडा चौक भिवाड़ी में, और सैलरी मैंने आपको बताई दिया Diploma के लिए कितनी सैलरी रहेगी। और आपको जो है इंटरव्यू डिडक्शन मतलब इसमें आपको पाँच डे मतलब पाँच दिन आपकी छुट्टी रहेगी। P F E S I canteen वगैरह ये सब आपको फ्री दिए जा रहे हैं। बस फैसिलिटी वगैरह है इसमें। और आपको क्या है आ, जो है आ, क्या है इसमें पर्सनल लीव बयालीस एवरी ईयर, मतलब आपको जो है एक साल में आपको बयालीस छुट्टियां मिलेंगी। सैलरी पर पर टाइम मतलब पर टाइम मंथ की एक तारीख को मतलब आपको सैलरी आ जाएगी। और इन मतलब इंक्रीजमेंट जो होते हैं मतलब 2000 से 3000 अप्रैल मंथ एवरी ईयर, अप्रैल के महीने में 2 से 3000 रुपये आपके बढ़ जाएंगे। और शिफ्ट रोटेशनल रहेंगी। एज लिमिट 18 से 25 साल, ओनली मेल के लिए वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। और आपको ड्रेस कोड में जाना है, फॉर्मल ड्रेस में जाना है इंटरव्यू के लिए। और क्या है, कोई भी जीन्स टी शर्ट और चप्पल में ना जाए। डॉक्यूमेंट आपको क्या क्या लेके जाने हैं, डॉक्यूमेंट आपके पास रिज्यूम होना चाहिए, टू फोटो होनी चाहिए, दो से चार फोटो लेके जाइए, आधार कार्ड ओरिजिनल होना चाहिए और एजुकेशन डॉक्यूमेंट ओरिजिनल के साथ साथ में फ़ोटो कॉपी भी होनी चाहिए, बैंक की पासबुक होनी चाहिए। Only interested candidates immediately contact. अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपको अप्लाई कैसे करना है मैं आपको अब जानकारी देता हूँ, आपको अप्लाई कैसे करनी है। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना कोई भी क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर रहा हूँ, जैसे मेरे पास जो क्रोम ब्राउज़र है, मैं गूगल का जो क्रोम ब्राउज़र है इसको ओपन कर ले रहा हूँ। यहाँ पे सर्च बार पे आपको टाइप करना है, क्या टाइप करना है, यहाँ पे आपको टाइप करना रहेगा W O R K work work व वर्क वर्क बाजार वर्क वर्क बाजार वर्क बाजार डॉट कॉम। जैसे ही आप इसको मतलब टाइप करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने जो इंटरफेस आएगा, मैं उसके बारे में अभी आपको बता दे रहा हूँ। तो सिंपली ये क्या है, ओपन हो चुका है। यहाँ पे पहले नंबर की वेबसाइट होगी जहाँ पे ये जो लोगो है, ये लोगो आपको दिख रहा होगा। इस लोगो पे आपको, इस पे आपको लोगो के देख के ही क्लिक करना है, क्योंकि बहुत सारे फ्रॉड वेबसाइट होती हैं, उन पे आपको नहीं जाना है। वर्क बाज़ार, इस पे आपको क्या करना है, इस पे आपको क्लिक करना है, मतलब एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट होगी वो ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होके आपके सामने आ जाएगी। तो फाइनली क्या है कि ये जो वर्क बाज़ार की ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे ओपन हो चुकी है। तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारी वैकेंसियाँ मिल जाएंगी, जैसे कि अमेज़न वेयर हाउस के लिए और japani company मतलब वेयर हाउस और अमेज़न japani company के लिए वैकेंसियाँ। तो जो ये है japani company के लिए वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। इसमें यहाँ पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको सारी डिटेल इसमें मिल जाएगी। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे तो इसको क्या होगा कि ये जो है यहाँ पे आपको पूरा जो डाटा है वो आपको खुल के आ जाएगा सामने। क्या है, यहाँ पे आपको खुल के सारा डाटा आ जाएगा। यहाँ पे आपको जाना है थोड़ा स्क्रॉल करके। तो जैसा कि मैंने आपको बताया सारी डिटेल इसमें दी गई हैं। तो सारी डिटेल के बाद में क्या है, इसमें आपको बात किस नंबर पे करनी है, इसका जो बात इस नंबर पे करनी है, मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी बता दे रहा हूँ। यहाँ पे जाके आपको बात कर लेनी है। यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं, only interested candidates immediately contact, इन पे आपको कॉन्टैक्ट करना है। कॉन्टैक्ट करके सारी जानकारी ले लेनी है। अगर और भी किसी लोकेशन से जॉब चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नए किसी वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.